ये है Anish और इसकी उम्र 24 साल है और ये हरियाणा के सोनीपत का रहने वाला है और इसने अपने सीनियर को अपने सरकारी घर पर बुलाकर उसे बेमौत मार दिया एंड मारने के बाद बॉडी को प्लास्टिक बैग में रैप कर कर अपने दोस्त के घर के बैकयार्ड में गाड़ दिया। और इतना ही नहीं, दफन करने के बाद उसके ऊपर सीमेंट का मोटा फ्लोरिंग करवाया एंड पुलिस को गुमराह करने के लिए उसकी गाड़ी को Delhi के सरोजनी नगर में एंड खुद को हरियाणा के सोनीपत में दिखाया। और फिर उसने अपने सीनियर के फोन से व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाया कि मैं पैंसठ लाख रुपए के कर्ज में हूँ एंड फिलहाल मैं कहीं दूर जा रहा हूँ। कौन था Anish और इतना सब कुछ उसने अकेले किया कैसे? एंड ऐसा क्या हुआ था कि उसने अपने सीनियर को इतना बेमौत मार दिया? Well know in this case. इस केस के बारे में पहले थोड़ा सा बता दूं कि जब आप केस ये सुनोगे तो आप जिस office में काम करते हो वहां के आसपास के लोगों से आपका भरोसा उठ जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से इस मर्डर की प्लानिंग की गई थी, उसका एग्जीक्यूशन किया गया था, आपको आपके आसपास के लोगों पर भी शक होने लगेगा। ये केस Delhi की है और जब आप ये पूरा केस सुनेंगे तो आपको लगेगा कि कातिल मर्डर मिस्ट्री का बहुत बड़ा फैन है, या यूं कह लो कि वो फिल्म दृश्यम से काफी ज्यादा इंस्पायर्ड है, क्योंकि जिस तरीके से उसने इस मर्डर को एग्जीक्यूट किया था वो कोई फिल्म स्टोरी से कम नहीं है। विक्टिम का नाम Mahesh है और इसकी उम्र बयालीस साल है और ये Archaeological Survey of India में एक बड़ा पोस्ट पे है। ये है Anish और इसकी उम्र चौबीस साल है। Anish भी सेम डिपार्टमेंट में काम करता है एज ए Clerk. Department में Anish और Mahesh की काफी अच्छी दोस्ती हो गई थी। Mahesh अपने फैमिली के साथ रहता था एंड Anish अकेले। Mahesh हर रोज office से सीधा घर आता था, उसका डेली का यही रूटीन था। लेकिन 28 अगस्त 2023 को वो शाम में घर नहीं पहुंचता है। घर वाले काफी परेशान हो गए थे एंड इधर Mahesh का फोन भी ऑफ आ रहा था। फिर घर वाले Mahesh के दोस्तों को फोन करते हैं, लेकिन उधर से कुछ जानकारी नहीं मिलती है, किसी को Mahesh के बारे में कुछ पता नहीं था। फिर Mahesh की वाइफ Anish को फोन करती है तो Anish का कहना था कि वो दोपहर साढ़े बारह बजे आज मिलने आया था एंड उसने गाड़ी और गाड़ी की चाबी मुझे दे दी और वो कहाँ गया उसे ये कुछ भी पता नहीं है। फिर उनतीस अगस्त को Mahesh का भाई मनीष पुलिस में कंप्लेन करता है एंड पुलिस को बताता है कि Mahesh कल से घर वापस नहीं आया है, उसका फोन भी ऑफ आ रहा है एंड सबसे सस्पिशियस चीज कि उसने व्हाट्सएप पे स्टेटस लगा रखा है एंड उस स्टेटस में उसने लिख रखा है कि I am in debt of rupees sixty five lakh and मैं कहीं दूर जा रहा हूँ। एंड इस तरीके का स्टेटस वो कभी लगाता नहीं था। मनीष ने पुलिस को ये भी बात बताई कि 28 अगस्त को दोपहर में वो Anish से मिलने गया था। पुलिस इस सारे इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करती है एंड जांच में लग जाती है। और इधर Anish करीब 8 अगस्त से Mahesh का मर्डर प्लान करने में लगा हुआ था। बट the question is कि Anish आखिर Mahesh को मारना क्यों चाहता था? दोनों इतने अच्छे दोस्त तो थे। बताता हूँ। Anish अपने office में पांच दिन की छुट्टी के लिए अप्लाई करता है अट्ठाईस अगस्त से एंड अट्ठाईस अगस्त को सुबह में Anish Mahesh को फोन करता है कि वो बारह बजे उसके R K पुरम वाले गवर्नमेंट घर में मिलने आए। दिए गए टाइम पे Mahesh उस घर में आता है एंड दोनों के बीच कहा सुनी होती है एंड इस कहा सुनी के दौरान Anish ने Mahesh के सर के ऊपर लोहे की पाइप से वार किया एंड उसके मरने तक वो मारता रहा। फिर Anish Mahesh की बॉडी को उसी घर में छोड़ देता है एंड Mahesh का फोन लेके वो हरियाणा के फरीदाबाद में चला जाता है। पहले फोन को R K पुरम में ऑफ किया, फिर हरियाणा के फरीदाबाद में जाकर उस फोन को ऑन किया एंड ऑन करने के बाद व्हाट्सएप पे एक स्टेटस लगाया कि मैं पैंसठ लाख रुपए के कर्ज में हूँ एंड फिलहाल कहीं दूर जा रहा हूँ। स्टेटस लगाने के बाद फोन को ऑफ करता है एंड फिर फोन को वहीं पे फेंक देता है और वो फरीदाबाद से सोनीपत चला जाता है। एंड इधर पुलिस office के सारे लोगों से पूछताछ करने में लगी हुई थी। पुलिस Anish को भी फोन करती है तो Anish का कहना था कि वो 28 तारीख को अपने घर सोनीपत में ही था, लेकिन Anish इस बात से डर जाता है कि पुलिस छानबीन में लगी हुई है, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग जो उसने लेआउट तैयार किया था, उस मर्डर का जो ब्लूप्रिंट तैयार किया था, उसे लगता था कि वो कभी पकड़ा नहीं जाएगा। फिर Anish 29 अगस्त को वापिस सोनीपत से Delhi आता है एंड अपने घर से Mahesh की बॉडी को गाड़ी में डालता है और अपने एक दोस्त के सरकारी घर पे ले जाता है उसे एंड उस घर के बैकयार्ड में Mahesh की बॉडी को दफन कर देता है। फिर 30 अगस्त को वापिस सोनीपत से Delhi आता है एंड एक लेबर को पकड़कर जहां पे उसने बॉडी को दफन किया था उसको सीमेंट से फ्लोरिंग करवा देता है एंड काफी मोटा फ्लोरिंग करवाता है वो। इधर पुलिस 28 अगस्त की लोकेशन चेक करने में लगी हुई थी एंड पुलिस भी कंफ्यूज हो जाती है कि Mahesh का फोन फरीदाबाद से मिलता है, उसकी गाड़ी office के बगल में मिलता है, ये Anish जो है इसका फोन का लोकेशन सोनीपत में दिखा रहा है, फिर आखिर Mahesh गया कहाँ? एंड उससे भी सस्पिशियस चीज कि उसने व्हाट्सएप पे ऐसा स्टेटस लगाया क्यों? फिर पुलिस की ध्यान Anish पे जाती है, क्योंकि Anish ने पुलिस को ये बता रखा था कि वो 28 अगस्त को अपने घर पर ही था एंड इधर Mahesh के फैमिली वाले ये क्लेम कर रहे थे कि Mahesh 28 को Anish से मिलने जाता है एंड ये बात Anish ने Mahesh की वाइफ से भी बता रखा था। पुलिस वापिस Anish को बुलाकर पूछताछ करने में लगती है एंड इस बार थोड़ा सख्ती के साथ पेश आती है एंड तलाशी लेते वक्त उसके जेब से एक कार की चाबी निकलती है। Anish अब डर सा गया था एंड Anish यहाँ डर के मारे सब कुछ उगल देता है। उसने पुलिस को बताया कि हम दोनों मिलकर गवर्नमेंट जॉब लगवाते थे एंड उसका कमीशन लेते थे एंड इसी सिलसिले में Mahesh के पास तीन क्लाइंट आया था एंड Mahesh ने उन तीनों क्लाइंट से तीन तीन लाख रुपए उठा लिए थे एंड Anish उस जॉब का सेटिंग लगवाता था एंड उसका कमीशन लेता था। तो Mahesh ने तीनों क्लाइंट का पैसा उठाकर सीधा Anish को दे दिया था, लेकिन वो गवर्नमेंट जॉब वाली सेटिंग Anish से हो नहीं रही थी एंड इस बात को काफी दिन बीत जाते हैं तो Mahesh के जो क्लाइंट थे वो Mahesh से वापस पैसे मांगने लगे थे एंड इधर Mahesh Anish से वापस पैसे मांगने लगता है एंड चूंकि Anish ने आधे पैसे खर्च कर दिए थे तो उसके पास पैसा बचा रहता नहीं है देने के लिए। एंड जब Mahesh उससे पैसा मांगने लगा तो Mahesh उसको काफी इंसल्ट करता था, ऐसा Anish का बोलना था। एंड Anish ने पुलिस को एक बात और बताई, ये काफी इंटरेस्टिंग है। Anish का कहना था कि Mahesh की नजर उसकी गर्लफ्रेंड पे रहती थी एंड Anish को ये बात पसंद नहीं आती थी, उसका ईगो हर्ट होता था, उसे लगता था कि ऐसा नहीं कि ये गर्लफ्रेंड भी छीन ले। तब Anish ने बोला कि उसने उसको मारने का प्लान बनाया एंड इसकी तैयारी वो 8 अगस्त के आसपास से करना शुरू कर दिया था। उसने office से 5 दिन की छुट्टी ली थी 28 अगस्त से। फिर Anish ने पुलिस को बताया कि 28 अगस्त की सुबह वो Mahesh को फोन करता है एंड अपने R K पुरम वाले गवर्नमेंट अपार्टमेंट में उसे बुलाता है। फिर उसके बाद Anish अपने फोन को सोनीपत में ही छोड़ देता है और वापस Delhi आता है। Delhi के लाजपत नगर जाके वो पॉलिथीन बैग खरीदता है, फावड़ा खरीदता है। उसके बाद वापस अपने घर पे आता है। वहां पे Mahesh को लोहे की पाइप से मारकर उसका एंड मारने के बाद उसका फ़ोन वहीं पे ऑफ़ कर देता है। फिर उसका फ़ोन ले जाकर फरीदाबाद में ऑन करता है, उसके फ़ोन से स्टेटस लगाता है कि मैं पैंसठ लाख रुपए के कर्ज में हूँ और फिर फ़ोन को ऑफ़ कर कर वहीं पे फेंक देता है। फिर पुलिस ने पूछा कि तुमने स्टेटस क्यों लगाया? तो उसका कहना था ताकि ये रियल दिखे। फिर उनतीस तारीख को वापस आता है एंड बॉडी को खाली घर में दफन कर देता है ताकि किसी को पता ना चले। फिर पुलिस का पूछना था कि तुम फ़ोन घर पे क्यों छोड़ते थे? तो उसका कहना था कि उसे मालूम था कि पुलिस मेरा फ़ोन को सर्विलांस पे डालेगी। तो इस कारण से वो फ़ोन को सोनीपत में ही छोड़ देता था ताकि उसका लोकेशन वहीं का दिखाए। एंड फिर तीस अगस्त को वापस Delhi आता है एंड जहाँ पे उसने Mahesh की बॉडी को दफन कर रखा था, उसके ऊपर सीमेंट का फ्लोर बनवा देता है, काफ़ी थिक फ्लोर बनवा देता है। एंड उसके बाद 2 सितंबर 2023 को Anish पकड़ा जाता है। तो ये थी आज की केस स्टडी। और अगर आप जानना चाहते हैं कि किस तरीके से एक मिलेनियर इन्फ्लुएंसर को उसके खुद के परिवार वालों ने मारकर उसके बॉडी पार्ट्स को ग्राइंडर में ग्राइंड कर कर सूप में डाला एंड बचे हुए बॉडी पार्ट्स को फ्रिज में रखा तो ये वाले वीडियो पे क्लिक करें। बाय।